दोस्तों Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आप लोग यदि फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग यहां से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना यहां से, और यहां से जो है आपको ऑल ज़रूर कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन प्रेस करेंगे तो ही आपको नोटिफिकेशन आएगा। वीडियो को पूरा देख लेना, अब तक का सबसे बड़ा इम्पोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम बहुत कुछ जानकारी जानेंगे और वीडियो थोड़ा बहुत लंबा होगा, लेकिन Supreme Court का आने वाला जो फैसला है उस आने वाले फैसले से पहले ही आखिर जानेंगे इस वीडियो में जो आखिर Supreme Court का जो आने वाला फैसला वो क्या-क्या हो सकता है। और साथ ही साथ बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप लोगों ने क्वेश्चन करी है, उन सभी क्वेश्चन का इस वीडियो में आंसर भी जानेंगे और Supreme Court का आने वाले फैसला का प्रिडिक्शन भी आप जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और कुछ भी पूछना हो और चाहते हैं जो आपका भी कमेंट पिक हो तो वीडियो को वीडियो में कमेंट कर लीजिए। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम जैसा कि थंबनेल में देखा आपने, Supreme Court का एनपीए और सर्वोच्च न्यायालय यानी ऑनरेबल Supreme Court का बहुत बहुत धन्यवाद जो उन्होंने राहत दी, ठीक है। और क्या राहत दी है अभी वीडियो को देखते रहेंगे तो आपको सारी चीज़ मालूम चल जाएगा। अब देखिए, loan moratorium नहीं, यानी किसी ने कमेंट करके पूछा था loan moratorium लिया है या नहीं लिया है या अप्लाई नहीं किया है, उन्होंने अप्लाई नहीं किया तो क्या उनको moratorium उनका उनका Loan NPA में डाल करके कुछ बैंक वाले कुछ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और इन सभी का जवाब हम जानेंगे दोस्तों। और सबसे बड़ी बात क्या है, जो आदेश आने से पहले की भविष्यवाणी अभी इस वीडियो में जानेंगे, जो Supreme Court का जो आने वाला फैसला है उसमें क्या-क्या रहने वाला है। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, यदि एक वर्ड का भी आपने सुनने से मिस कर दिया तो सोच लेना फिर आप मिस कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखो खुश होने की भी बात है इसमें, क्योंकि आपको बहुत सारी हम खुशखबरी वाली भी बात बताएंगे इस वीडियो में और गुड न्यूज़ भी बताएंगे। यदि आपका किसी भी तरह का Loan या क्रेडिट कार्ड है तो वीडियो को पूरा देख लीजिए, नहीं तो पछताएंगे, पछताने नहीं देखेंगे ना समझेंगे और फिर गलती कर बैठेंगे तो फिर तो पछताने के अलावा क्या होगा। अब अब पछतावत का हो तो जब चिड़िया चुग गई खेत, हिंदी में पढ़ा होगा बहुत से लोगों ने, ठीक है। चलो अब बात करते हैं, आते हैं यहाँ पर आते हैं दोस्तों। यहाँ पर जैसा कि टाइटल में आपने देखा, इस वीडियो में जो हम आपको बात करने वाले हैं सीधा का सीधा यहाँ पर देखिए, RBI loan moratorium, moratorium extension not apply, यानी जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनके साथ क्या होगा, और Loan EMI Fail, यदि आपने इकतीस यानी एक तीन दो हज़ार बीस से लेके इकतीस अगस्त 2020 तक moratorium था और moratorium extension था, तो यदि इस बीच में आपकी इस बीच में या इसके बाद moratorium moratorium extension के ड्यूरिंग या उसके बाद यदि आपकी EMI Fail हुई है तो वीडियो को पूरा देख लेना। और Supreme Court का moratorium news और Supreme Court की आने वाली judgement का जो है सबसे बड़ी भविष्यवाणी इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, ठीक है दोस्तों। वीडियो थोड़ा बहुत लंबा होगा, पहले ही बता दे रहे हैं आपको, तो वीडियो को पूरा देख लेना, लेकिन समस्या का जड़ से समाधान हंड्रेड होने की हंड्रेड परसेंट गारंटी, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले बता दें, यदि आपको Supreme Court का ऑर्डर या एनपीए पर जो इंट्रीम ऑर्डर दे रखा है Supreme Court ने, और साथ ही साथ लास्ट हियरिंग जो दिसंबर में हुई थी, उन सभी का पीडीएफ चाहिए तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, Arallywood की ऑफिशियल वेबसाइट आपको मिल जाएगा और यहाँ से आप सारा चीज़ देखिए, यहाँ पर पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ आपको दिया हुआ है, और मास्टर मास्टर डायरेक्शन का भी पीडीएफ है। और साथ ही साथ यहाँ पर देखिए loan moratorium extension पर जो लास्ट हियरिंग हुई थी, loan moratorium वाली हियरिंग लास्ट डेट यहाँ पर आपको मिल जाएगा, लिंक दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और एनपीए पर जो इंट्रीम ऑर्डर था और अभी तक आपका Loan NPA नहीं हुआ है, वो सारी चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना सारा चीज़, ठीक है, वेबसाइट जरूर विजिट कर लेना। अब बात करते हैं, आते हैं दोस्तों जी, जो अभी हमने आपको ये सारी चीज़ एक्सप्लेन किया, एक एक पॉइंट हम बात करेंगे दोस्तों। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले बता देते हैं Supreme Court का loan moratorium, RBI loan moratorium extension case और एनपीए पर जो इंट्रीम ऑर्डर था वो स्टिल अभी कंटिन्यू है। यहाँ पर स्टेटस देख रहे हो, अभी के डेट में भी पेंडिंग आ रहा है, ठीक है, यानी अभी judgement नहीं आया, लेकिन आया तो नहीं है, लेकिन Supreme Court का सबसे पहले हमें धन्यवाद देना पड़ेगा जो Supreme Court ने एनपीए पर जो इंट्रीम ऑर्डर है वो लगा रखा है और आम बोरोवर के फेवर में, हित में, ठीक है। अब इन अब बात करते हैं दोस्तों, देखिए जो यहाँ पर ज़रा मैं वो पॉइंट निकालता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ आखिर क्या पॉइंट है और कौन सी बड़ी बात है और Supreme Court का जो आने वाला फैसला है वो क्या रहने वाला है, ठीक है दोस्तों। ज़रा ये देखिए, ये ज़रा मैं ओपन करता हूँ अभी आपके सामने। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले बता देते हैं आपको, यदि आपका कोई ब्रांड है या कोई भी आपका बिजनेस है या आपका कुछ करना चाहते हो, कुछ प्रमोट वगैरह करना चाहते हो, ठीक है, या तो आप Arallywood dot Arallywood ad dot com की जो वेबसाइट है आप विजिट कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वहाँ पर जाके आपकी जो सर्विसेज है, कोई प्रोडक्ट है या आपको यूट्यूब चैनल वगैरह है, तो आप उसके लिए एडवर्टीजमेंट क्रिएट कर सकते हैं और उसको आप प्रमोट कर सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Arallywood एड डॉट कॉम की लिंक मिल जाएगा, जहां से आप काफ़ी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रीमियम क्वालिटी का एडवर्टीजमेंट आप ऑनलाइन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पोस्ट कर सकते हैं, मीन्स डाल सकते हैं बिना किसी एक रुपये खर्च किए हुए, ठीक है। ये, ये इस वेबसाइट को चेक कर लेना। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, आते हैं, देखिए किसी ने कमेंट करके किया था, कमेंट करके पूछा था वीडियो में पेशेंस रखना, Supreme Court का जो भविष्यवाणी है वो हम अभी बताएंगे थोड़ी देर में, ठीक है। इस पहले ये सब खत्म कर देते हैं। यहाँ देखिए, ये जो आज के डेट में जो वीडियो आई थी मॉर्निंग में, ये वाले वीडियो Loan NPA, ठीक है, वो देखो उन्नीस, ये टाइटल देखो उन्नीस दो दो हज़ार इक्कीस RBI Loan NPA. जरा मैं इधर दिखाता हूँ आपको यूट्यूब पे भी। यहाँ पर देखिए ये जो वीडियो आई थी आप पहली वाली आज की, इस वाले वीडियो RBI Loan NPA, इस वाले वीडियो में कमेंट किया हुआ, कमेंट किया था काफ़ी सारे कुछ लोगों ने और काफ़ी इंपॉर्टेंट और जेन्युइन कमेंट है इनका। ये देखिए सबसे पहले कमेंट किया हुआ है मिस्टर संदीप कुमार ने। संदीप कुमार का कमेंट बहुत ही जेन्युइन है, ठीक है। ये देखो संदीप कुमार कमेंट करके पूछा है, सर अगर कोई व्यक्ति मार्च से लेके अगस्त तक moratorium नहीं लिया या कहिए कि नहीं मिला तो क्या NBFC Loan NPA करके कार्रवाई कर सकती है? ध्यान से सुनना इसका आंसर। देखो moratorium था कब से लेके 1 मार्च 2020 से लेके 31 अगस्त 2020 तक ऑफिशियल था, ठीक है। अब इस बीच में दो चीज़ हो सकता है, या तो आपको बैंक ने moratorium दे दिया, आप, आपने अप्लाई किया और moratorium दे दिया। दूसरा बात ये भी हो सकता है आपने अप्लाई ही नहीं किया, आपको मालूम ही नहीं चला कैसे अप्लाई करेंगे। तो जब moratorium ले लिया आपने और लेने के बाद 31 अगस्त को moratorium ख़त्म हो गया, 1 सितंबर से ख़त्म हो गया, तो ख़त्म हो गया तो आपके 1 सितंबर से लेके 3 महीने के बीच में, सितंबर अक्टूबर नवंबर, ठीक है, तो इस बीच में आपका Loan एनपीए हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक यानी टिल नाइनटीन्थ फरवरी 21 तक आपका Loan एनपीए नहीं हुआ है। इसका मतलब क्यों नहीं हुआ? क्योंकि Supreme Court ने एनपीए पर इंटरिम ऑर्डर लगा रखा है, जो कोई भी Loan एनपीए नहीं होगा। इस बात के लिए Supreme Court का, ऑनरेबल Supreme Court का बहुत बहुत धन्यवाद। समझ में आगे बात जो टाइटल थंबनेल में देखा आपने। अब बात करते हैं, अभी देखो अब आपकी बात क्या आ गई, जो यहाँ पर moratorium नहीं लिया या कहिए नहीं मिला, आपको या तो मिला ही नहीं या लिया ही नहीं, तो nbfc Loan NPA पर कार्रवाई कर सकती है। देखो अभी वो कार्रवाई नहीं करेगा, अभी वो तगड़ी वाली जो एनपीए पर नॉर्मल कार्रवाई होती है वो बिल्कुल भी नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि Supreme Court से इंटरिम ऑर्डर लगाया हुआ है और इस ये ऑर्डर क्या होने वाला है अभी हम उसका भविष्यवाणी बताएंगे, ठीक है। यहाँ पर ये तो आपका क्वेश्चन का आंसर मिल गया आपको मिस्टर संदीप कुमार, ठीक है। तो यानी अभी वो कोई कार्रवाई नहीं करेगा, लेकिन हाँ Supreme Court का फैसला जैसे ही आ जाता है उसके बाद धड़ाधड़ धड़ाधड़ फैसला में जो कुछ होगा उसके हिसाब से वो कार्रवाई करेगा, ठीक है। लेकिन अभी आपका Loan डिफ़ॉल्ट ज़रूर होगा, जितने डिफ़ॉल्ट जरूर होगा, एनपीए नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा कमेंट लेते हैं। ठाकुर रोमी शर्मा फिर पूछती हैं जो thank you thank you sir for taking my question, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, welcome to Arallywood. चलिए अब बात करते हैं दूसरा। अब फिर रोमी शर्मा पूछती है, दूसरा कमेंट एक करी है, इनकी इनकी समस्या कुछ गंभीर लग रहा है, ठीक है। पूछ रही है सर मैं ध्यान से सुना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये उन सभी लोगों के लिए है जिनके पास क्रेडिट कार्ड है, जिनके पास क्रेडिट कार्ड है, जिन्होंने EMI बनवा रखी है, जिन्होंने क्रेडिट कार्ड पर Loan ले रखा है, जिन्होंने क्रेडिट कार्ड पर EMI करवा रखी है। ध्यान से सुनते जाना, EMI भी Loan है, ठीक है। और आज जिन्होंने क्रेडिट कार्ड पर इंश्योरेंस पॉलिसी ले रखा है, इंश्योरेंस पॉलिसी ले रखी है, जिन्होंने क्रेडिट कार्ड पर किसी भी तरह का आपने कोई भी पॉलिसी ले रखी है। समझ में आ गई बात आपको? ये सारी चीज़ अभी इस, इसमें कवर करूँगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं इसका, ज़रा मैं लेता हूँ एक एक क्वेश्चन, एक एक पॉइंट पढ़ता हूँ। देखिए सबसे पहले पूछ रही है मेरी आईसीआई, सबसे पहले इसका इसका जो मेन पॉइंट है, इनके पास है आईसीआई का क्रेडिट कार्ड है। समझ में आ गई बात आपको? इन्होंने इस क्रेडिट कार्ड पर ये पूछ रही है सर मेरा आईसीआई टर्म इंश्योरेंस पॉलिसी है 5 लाख का। क्या आ गया यहाँ पर बात आ गई, 5 लाख का इसका टर्म इंश्योरेंस पॉलिसी है, ठीक है, बात आ गई यहाँ तक।
अब सेवन ईयर का है, सात साल के लिए लिया है इन्होंने। अब सात साल का लिया है और सात साल की तीन साल से डे पचास हज़ार हर साल EMI भर रही है, ठीक है। और पचास हज़ार रुपया एवरी ईयरली भर रही है ये EMI, फिफ्टी के ईयरली, ठीक है। मंथली EMI करवा लिया है। अब देखो पचास हज़ार तो EMI इसकी जाती थी और ये तीन साल से भर रही है, भर रही थी, लेकिन इस साल से मंथली EMI मैंने करवा लिया है जिसकी EMI चार हज़ार है। अब देखो यहाँ बात क्या आ गई, पचास हज़ार रुपया पहले जाती थी, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड ईयरली, तीन साल पेड कर दिया। अब ये पचास हज़ार रुपया नहीं भर पा रही है तो इन्होंने क्या करी, EMI करवा लिया, ठीक है। यानी अब इसका जो EMI जाता है पर मंथ, ये है चार हज़ार रुपया पर मंथ जाता है, ठीक है। समझ में आ गई बात आपको, चार हज़ार रुपया पर मंथ जाता है, यहाँ तक समझ गए। अब बात करते हैं आगे, चार हज़ार जाता है जो मैंने चार, चार महीने बाद एक, एक बार भरी है। समझना ये बात को, इन्होंने क्या करी, चार हज़ार रुपया महीना जाता है, लेकिन इन्होंने अब क्या कर दी, जो ये चार महीने तक भरा ही नहीं, चार महीने बाद एक EMI भरी है, ठीक है ना। अब देखो चार महीने यानी तीन EMI इन्होंने क्या किया, तीन EMI भरी ही नहीं, तीन EMI इसका फेल हो गया। अब चौथी EMI इन्होंने एक बार भरा चार हज़ार रुपया, ठीक है, चार महीने बाद। आईसीआई क्रेडिट कार्ड की पेमेंट न भरने पर आईसीआई मेरा टर्म इंश्योरेंस का पैसा रोक सकता है, ये क्वेश्चन हो गया इनका। क्या इनका पैसा आईसीआई बैंक वाला जो है टर्म इंश्योरेंस में वो रोक सकता है क्या, या उस, उसमें से काट लेंगे क्या? अब देखो बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट यहाँ पर, यहाँ से आते हैं। सबसे पहले देखिए, आपने, आपका जो मेन सोर्स है वो क्या है, क्रेडिट कार्ड। अब क्रेडिट कार्ड से आपने क्या लिया, एक इंश्योरेंस, चाहे टर्म इंश्योरेंस हो या हेल्थ इंश्योरेंस हो, कोई भी हो, यानी आपका पैसा जो इंश्योरेंस में वाला काटता है वो किससे काटता है, क्रेडिट कार्ड से काटता है, ठीक है। अब क्रेडिट कार्ड में यदि आपका बैलेंस होगा तो ये जो EMI इसकी जाती है, आपने जो बनाया है चार हज़ार रुपया महीना, तो ये EMI ये जाएगी नहीं यदि क्रेडिट कार्ड में बैलेंस नहीं होगा। और जैसा कि आपने बताया, जो क्रेडिट पिछला जो आपका पिछले वाले जो क्वेश्चन था, ये उसी से रिलीवेंट क्वेश्चन है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड का आप बोल रहे हो जो भर ही नहीं पा रहे हैं, जब भर ही नहीं पा रहे हैं तो फिर EMI, ये EMI कैसे जाएगा, EMI नहीं जाएगा। तो अब यहाँ पर आपके लिए सॉल्यूशन ये है, जो सबसे पहले यदि मान लो क्रेडिट कार्ड का नहीं क्रेडिट कार्ड की जो आउटस्टैंडिंग है ये नहीं भर पा रहे हैं और आपकी जो इंश्योरेंस पॉलिसी है ये, ये लिंक है आपका क्रेडिट कार्ड से। अब क्रेडिट कार्ड को हमें करना है अलग, सेपरेट करना है हम क्यों क्यों और हमें इंश्योरेंस पॉलिसी को चलाने हैं और क्रेडिट कार्ड का बिल हम भर ही नहीं पा रहे हैं, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि EMI जो जा रही है इसको हमें सेपरेट करना पड़ेगा। तो अब आपको जो आईसीआई का पॉलिसी वाला जो है, जहाँ से टर्म इंश्योरेंस लिया है आईसीआई का, तो इस पॉलिसी को आप इसका EMI जो है सेपरेट करवा लीजिए इनको, और क्रेडिट कार्ड से नहीं भर पा रहे हैं तो फिर क्रेडिट कार्ड से इसको रिमूव करके आप इसको सेपरेट करवा सकते हैं, इसका EMI पे कर सकते हैं। लेकिन हाँ, यदि क्रेडिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से आप नहीं पे कर पाएंगे और ये कटेगा नहीं तो ये आपका पॉलिसी जो है फिर लैप्स भी हो सकता है, और ये डिपेंड करेगा आपकी पॉलिसी की जो टर्म्स कंडीशन है ये। लेकिन मेनली बात समझने वाली क्या है, यानी जो चाहे आप किसी भी तरह का पॉलिसी क्रेडिट कार्ड पर लो या हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लो या इंश्योरेंस पॉलिसी लो, मे, मेन क्या है, आपकी EMI इसी इस क्रेडिट कार्ड में जितना बैलेंस होगा उससे वो डेबिट होगा। तो क्रेडिट कार्ड को यदि आप क्रेडिट कार्ड का बिल ही नहीं भरेंगे, यानी उसका जो आउटस्टैंडिंग है वही क्लियर नहीं होगा, तो फिर ये सब कैसे चलेगा, ये सब चलेगा ही नहीं। फिर फिर ये आपका डिफॉल्ट इन द ये फिर आपका लैप्स होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब फिर वो जब आपकी पॉलिसी का क्लेम करोगे तो उस टाइम पर आपको दिक्कत आएगी। तो इसीलिए कोशिश कीजिए जिसका एक क्रेडिट कार्ड पर जंबो Loan है या इंस्टा जंबो Loan है, किसी का हेल्थ इंश्योरेंस है या कोई और दूसरा इंश्योरेंस है, टर्म इंश्योरेंस है, यदि क्रेडिट कार्ड पर लिया है तो क्रेडिट कार्ड को चलाना हंड्रेड परसेंट ज़रूरी ही नहीं, मैंडेटरी है, मस्ट है, ठीक है। यदि क्रेडिट कार्ड में बैलेंस नहीं रहेगा तो आपकी EMI जाएगी नहीं, और EMI जाएगी नहीं तो पॉलिसी कंटिन्यू कैसे होगा, खुद सोच के देखिए। अब यदि आपको मान लो क्रेडिट कार्ड को बंद करना है, एक तरह से समझ लो क्रेडिट कार्ड का बिल नहीं भर पा रहे हैं, तो सोच लो आपको क्रेडिट कार्ड को बंद करना है और पॉलिसी जो है आपका उसको कंटिन्यू करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस पॉलिसी का जो EMI जाती है उसको अलग करना पड़ेगा और क्रेडिट कार्ड को हमें क्लोज करके बंद करना पड़ेगा, यानी फेंक देना, इसको सेपरेट कर दो। तो हमें इसके लिए आपको आपकी पॉलिसी इशूअर जो कंपनी है या जो जैसे आईसीआई है उनसे बात करके आप पॉलिसी को सेपरेट करा लो और इसका EMI आप नॉर्मल तरीके से एक सेपरेटली पे करो, क्रेडिट कार्ड को ख़त्म कर दो यहाँ से, ठीक है। यानी क्रेडिट कार्ड से हमें मतलब नहीं है, समझ में आएगी बात आपको। यानी क्रेडिट कार्ड को अलग कर दो, पॉलिसी को अलग कर दो, इसका इंश्योरेंस आप नॉर्मली बैंक अकाउंट से जैसे पे करते हैं वैसे पे कीजिए और क्रेडिट कार्ड का नहीं भर पा रही, यानी आपको क्रेडिट कार्ड से वो तो काटेगा ही काटेगा, यदि EMI नहीं पे करेंगे तो फिर क्या होगा, फिर आपका पॉलिसी लैप्स हो जाएगी और क्रेडिट कार्ड में बैलेंस नहीं रहेगा तो फिर दिक्कत आप ही को होने वाला है। इसका कंक्लूजन क्या निकलता है, कंक्लूजन यही निकलता है जो क्रेडिट कार्ड से चाहे कितना भी चीज़ ले लो, पॉलिसी ले लो, कुछ भी ले लो, तो जित सपोज करो दस हज़ार का पॉलिसी लिया आपने, दस हज़ार आपकी EMI जाती है, यानी EMI बना पॉलिसी का, तो ये आपकी क्रेडिट कार्ड की लिमिट है सपोज करो पाँच लाख रुपया, और पाँच लाख में दस हज़ार की EMI बन गई, तो ये दस हज़ार रुपया जो है, दस जितना इसका प्रीमियम है उतना अमाउंट आपके क्रेडिट कार्ड से ब्लॉक हो जाता है सबसे पहले, समझते हो बात को, उतना अमाउंट ब्लॉक होता है और फिर इसका EMI बनती है। समझ गए बात को? तो ये सारी चीज़ें आपको समझना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ जो आपके क्रेडिट कार्ड से जितनी भी पॉलिसी की EMI जाती है उसको कंटिन्यू रखने के लिए क्रेडिट कार्ड को चलाना ज़रूरी है। यदि आप क्रेडिट कार्ड को ही बंद कर देना चाहते हैं तो आपकी जितनी EMI है इसको सेपरेट कर लीजिए और फिर आप क्रेडिट कार्ड को क्लोज कीजिए और इसका EMI आपको मैनुअली भरते रहिए, ठीक है। चलिए आपका क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो गया। अब दूसरा बात करते हैं, ये कौन है? ये है राजेश, राजेश बैटी, राजेश, ठीक है। ये राजेश पूछ रहे हैं जो can bank deposit post dated cheque against failed EMI without giving any intimation to the customer. Yes, सबसे पहले यहाँ इंटीमेशन वो क्यों देगा यार आपको? आप ये खुद देखो, आप पूछ रहे हो जो बैंक में जो आपने पीडीसी डाल रखा है, पीडीसी पोस्ट डेटेड चेक, वो तो सिक्योरिटी चेक है। जैसे ही आपकी EMI सपोज करो EMI आती है आपका सेवन्थ ऑफ एवरी मंथ, सात मार्च को सपोज सात फरवरी को आता है, एवरी मंथ सात तारीख को आता है, और सात को आपकी EMI फेल हो गई और आपने सिक्योरिटी चेक जो दे रखा है पीडीसी चेक, अब बैंक क्या करेगा, आपको कॉल करेगा, ठीक है। तो वो इस कॉल कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, जो आपकी EMI फेल हो गई है, ठीक है, मैसेज वगैरह आ जाएगा। लेकिन वो आपने पूछा जो सर क्या वो आपको इंटीमेट करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा वो, ठीक है। बैंक कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। लेकिन जो आपने सिक्योरिटी ये जो पोस्ट डेटेड चेक लगा रखा है तो वो उसको बैंक में डालेगा और फिर आपका चेक वो ऑटोमेटिक बाउंस हो जाएगा। क्योंकि यदि बाउंस तब होगा यदि आपके अकाउंट में बैलेंस नहीं है तो बाउंस होगा, तो बाउंस होगा तो उसका अलग प्रोसीजर है वो, ठीक है। लेकिन आप इन आपने पूछा without giving any intimation against failed EMI without can bank deposit, yes, आपके आपके इंटीमेशन के बिना वो पोस्ट डेटेड चेक लगा सकता है, आंसर यही है, ठीक है। आपके इंटीमेशन के बिना वो पोस्ट डेटेड चेक लगा सकता है। दोस्तों कोई मत बोलना सर मैं बहुत बोर हो रहा हूँ, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन का आंसर दो मिनट में हो ही नहीं सकता पूरा समझाते हुए, ठीक है। अब बात करते हैं जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है moratorium moratorium पर और Loan NPA पर, उसका क्या होगा जनाब? उसका देखो दोस्तों, उसका यही होगा जो Supreme Court एनपीए पर जो इंट्रीम ऑर्डर है वो जहाँ तक लगता है जो इंट्रीम ऑर्डर लिफ्ट किया जा सकता है। एनपीए पर जो इंट्रीम ऑर्डर है वो इंट्रीम ऑर्डर लिफ्ट होगा, लिफ्ट होने की संभावना पूरी की पूरी है, क्योंकि एनपीए पर जो ग्रेस पीरियड है इनडायरेक्टली आपको मोर देन सिक्सटी डेज से ज़्यादा <clears throat> मिल चुका है, ठीक है। अब सिक्सटी डेज से ज़्यादा मिल चुका है तो एनपीए पर इंट्रीम ऑर्डर लिफ्ट होने की चांसेस पूरा का पूरा है। और बाकी कुछ सेक्टर सेक्टोरियल moratorium मिल भी सक, मिल सकता है यदि आप उस पर्टिकुलर सेक्टर में काम कर रहे होंगे तो, या फिर आपका कोई बिजनेस होगा तो उस पर मिल सकता है। और दूसरी बात, आप भारत सरकार की जो स्कीम है eclgs वाली, E C L eclgs वाली, इस स्कीम के तहत आपको वन ईयर का moratorium मिलता है, वन ईयर का moratorium मिलता है। तो ये जो स्कीम है, इस स्कीम का भी बेनिफिट आप लोग उठा सकते हैं यदि आपका Loan इस पर्टिकुलर कैटेगरी में आता होगा, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो यानी जाते जाते हम आपको बता दें, जो सुप्रीम कोर्ट से आने वाला जो ऑर्डर है, पिछले वीडियो में भी इधर बताया हुआ है हमने eclgs वाला जो moratorium वाला, ठीक है, तो देख लेना। आने वाला आदेश यही है दोस्तों, आने वाला ऑर्डर यही हो सकता है जो एनपीए पर इंटरिम ऑर्डर को लिफ्ट कर सुप्रीम कोर्ट कर सकती है, क्योंकि इसकी चांसेस पूरा का पूरा है, ठीक है। क्योंकि बैंक खुद कंफ्यूज है, वो कुछ कर ही नहीं पा रहा है, एन क्लासिफिकेशन ही नहीं कर पा रहा है Loan का, और एनपीए ऐसे ही काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। एफएसआर में हमने जनवरी में बताया था आपको, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट जनवरी में, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, वीडियो लंबा हो गया लेकिन माफ़ी चाहेंगे, लेकिन आपकी जो समस्या है वो हमने इस वीडियो में पूरी जड़ से ख़त्म कर दी है। क्रेडिट कार्ड पर यदि आपका Loan लिया है आपने, EMI वगैरह बनवाई है, इंश्योरेंस पॉलिसी लिया है, ये जानना बहुत ज़रूरी है आपको। यानी फिर एक बार हम बता देते, रिपीट कर देते हैं ताकि आपको याद रहे। क्रेडिट कार्ड से कुछ भी लो तो आप चाहे इंश्योरेंस लो चाहे Loan लो, कुछ भी लो, उस जितनी भी EMI आपकी कट कटेगी वो क्रेडिट कार्ड का जो लिमिट है उससे कटेगा। यदि आपका यहाँ से इसमें बैलेंस ही नहीं रहेगा, यानी ड्यूज़ आप क्लियर नहीं करोगे और तो आपका ये सारा चीज़ फेल होना स्टार्ट हो जाएगा, पेनाल्टी लगेगी, और ये यदि पॉलिसी है तो वो आपको दिक्कत हो सकती है वो, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू. और एनपीए पर सुप्रीम कोर्ट कुछ कर, जो राहत है वो ख़त्म कर सकती है, इसलिए आप लोग उसके अनुसार से अभी से तैयार रहिए। और Arallywood ad dot com वाली जो website है दोस्तों, यहाँ पर आपको चैनल आर्ट में मिल रहा होगा, तो आप लोग यहाँ पर एडवर्टीजमेंट पोस्ट कर सकते हैं। आ, कोई ब्रांड है तो आप उसके लिए पोस्ट कर सकते हो, आपको आपको यहाँ से काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। थैंक यू दोस्तों।